अम्बानी परिवार ने अपने बेटे का विवाह किया हमारे यहां यह बाना जाता है कि महाजनों के रास्ते पर ये समाज चलता है महाजनों ये नगदस स्पुन्था है ये भी कहा गया है यद्यदा चरतिस्ष्ठहा तत्त देवे तरो जनहा सहयत प्रमानम कुरूते दोकस तदन वर्तते जैसा बिशिष्ट जन कर देते हैं आम लोग भी उसी का अनुसरण अनुकरण करते हैं तो हमको जब ये बताया गया कि ये ऐसा एक विवाह मभानी परिवार के दौरा किया जा रहा है जिसमें लंबे समय तक कई कारेक्रम आयोजित किया जा रहा है लेकिन किसी एक दिन भी एक बोतल सराब नहीं परुशी जा नहीं पुरी तरह से इस बारे में दिर्ड़ताक से विवत्ता बनाई गई है कि शराब किसी भी दिन किसी हालत में परुशी नहीं जाए हजारों वेंजन बनाए जा रहा है अलग-अलग मौकों पर लेकिन एक दिन भी कोई भी मांसा हार का वेंजन उसमें नहीं बनाया जा रहा है इतना ही नहीं बहुत सारी जो धर्मिक बितिया हैं उनका यथाबत अनुपालन किया जा रहा है और आशिरबाद गोष्टी में पहले वगवान की पूजा करके उनसे आशिरबाद लिया जा रहा है फिर गुरुजनों से आशिरबाद लिया जा रहा है फिर स्रेश्ट गुरुशों से आशिरबाद लिया जा रहा है इस तरह से भारती ये संस्कृती का अनुसरन करते हुए ये विवाह किया जा रहा है तो हम लोगों ने समझा कि ऐसे कारिय को अपना आशिरवात देना चाहिए जिससे हमारे देश में अब क्या हो गया है हम जानते हैं हम तो बड़े लोगों में भी जाते हैं और सामाने लोगों में भी जाते हैं गरीब से गरीब घर में भी जाते हैं हमको पता है आज परिस्तिती ये है कि विवाह का आयोजन करने पर बराती ही नहीं आते कह देते हैं कि हमारे लिए क्या वेवस्ता है अमुक चीज की बेवस्ता है की नहीं हमारे पास लोग आते हैं रोते हुए कि हम शराब नहीं परोसना चाहते लेकिन बरातियों की मांग है महराजी हम क्या करें वो कह रहे हैं कि हम आएंगे ही नहीं हमारे लिए क्या बेवस्ता है और अगर बेवस्ताना करो तो वापस नाराजों के चले जाते हैं तो जहां देश में ऐसी परिस्तिती बन गई हो कि कोई भी उत्सव ना शराब के ना तो शुरू होता हो ना तो पुरा होता हो वहां पर इतना बड़ा आयोजन एक व्यक्ति ने करके दिखा दिया जिसमें सराब नहीं परोसी जिसमें मांसाहार नहीं परोसा तो यह एक बहुत अच्छा कारी है हम लोगों को लगा तो हम लोगों ने समझा कि जा करके इनको आशिरवात करना चाहिए और उन्होंने बड़ यह जो शब्द बोल रहे हो आप ना अगर यह उन्हीं के द्वारा कहा गया संत समिती के किसी व्यक्ति के द्वारा कहा गया शब्द है तो हमारी आपत्ती है हमारे यहां शादी होती ही नहीं है शादी शब्द ही हमारे हिंदूओं का नहीं है हमारे यहां विबाह शब्द ह तो शादी, शादी का तो सवाली नहीं है इंदू में आप शादी शब्द का उचारण ही कैसे कर पाते हो पहले तो ये बताओ और दूसरी बात ये है कि विबाह है क्या तो आप जानेंगे कि हमारे वेद में, हमारे शास्त्र में चार वर्न और चार आश्रम बताये गए हैं चार आश्रम में ब्रह्मचर्य आश्रम, ग्रिहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम और सुन्यास आश्रम है और इनमें चारों में हमारे शास्त्रों ने, विद्वानों ने कहा है धन्यों ग्रहस्त आश्रम है, ग्रहस्त आश्रम सबसे बड़ा आश्रम, सबसे धन्य आश्रम बताया गया है, क्यों? क्योंकि बाकी के जो तीन आश्रम है वो भी ग्रहस्त आश्रम पर ही निर्भर करते हैं, प्रमचारी के पास कोई उत्पादन नहीं है, वो ग्रहस्त आश्र आज कहा करते थे हम लोग सन्यासी हैं साड़े तेईस गंटे के सांसा हैं तो हम लोग उनसे पूछते थे कि साड़े तेईस गंटे के सांसा आदे गंटे पुले आदे गंटे तो हम विखारी हैं जब हमको भूख लगती है उसके पहले जब तक भूख नहीं है तब तक तो हम त्याग में, तपस्या में और साथना में लिद रहते हैं लेकिन जब भूख लगती है तो किसी न किसी ग्रहस्त के दरवाजे जाकर करके हमको भी भीक्षा याचना करने पड़ती है और उस समय हम भीक्षुक हो जाते हैं तो ऐसी परिस्तिती में जो ग्रियास्थाश्रम है उस ग्रियास्थाश्रम को अगर हम बल नहीं देंगे तो कौन बल देगा और अगर हमारा ग्रियास्थाश्रम बिगड़ गया तो फिर भारतिय संस्कुति ही बिगड़ जाएगी इसलिए ग्रियास्थाश्रम की इस तरह से और ये ना कहा जाए कि ग्रहस्ताश्रम में किसी को आशिरवाद देने जरी नहीं जाना चाहिए और ऐसा कोई वाकिय कहीं अपने शास्त्रों में उफलब्द नहीं होता है और हमारे जो पूर्व पूरुश हैं उन पूर्व पूरुशों में पूरी के शंकराचारी पूजय अभी चित्र हमारे पास आया है, इनके पास किसी भक्त ने भेजा है, उसके विवाह में स्वयम हो गए थे, हम लोग तो दूसरी तरह की मर्यादा में बैठ करके महां आशिरवाद दिये, लेकिन वो तो वरवधू के साथ खड़े होकर के आशिरवाद दे रहा है, तो इसका मत करते हैं, वो स्वयम गए है, दर्मसमराठ स्वामी करपातरी जी महाराज के बारे में अनेक लोगों ने बताया कि वो हमारे विवाह में आकर के हमको आशिरवाद दिये थे, स्वयम इस समय दूसरे जो शंकराचारी हैं, पुरी के शंकराचारी महाराज, उनके बारे में लो ग्रहस्त आश्रम अगर बिगड़ गया, तो सब सारे आश्रम बिगड़ जाएंगे, इसलिए ग्रहस्त आश्रम को बनाए रखना चाहिए, यह जो परिवार नाम की संस्ता है, यह ग्रहस्त आश्रम से आरंब होती है, और यह भी बहुत पवित्र आश्रम है, धन्य है, ऐसे मे इसकी सुरक्षा करना किसी भी धर्माचार्य का दाईत्व है अगर हमारे हाँ विभाह की संस्था समाप्त हो गई अगर ग्रहस्त आश्रम समाप्त हो गया तो फिर बरनाश्रम धर्म दह नहीं पाएगा इसलिए इस तरह की बातें किसी रागत द्विश्च से कह देना एक महाराज जी इस बात में को यतिशोक्ती नहीं है कि आज विश्व ने सलातन धर्म की ताकत को वहां पर देखा कभी महमान एक करफ हमारे संक्रा चाहरे जी एक करफ यह हम लोगों के लिए सम्मान की महाराज जी सवाल आप चाहिए है कुछ लोगों का यह कहना है कि अडानी और अमबानी को देश का लुदेरा करने वालों के यहां उनको जाना नहीं चाहिए है आपको महाराज जी सवाल देखिये हमारे यहां जो है उद्योग धंधा जिन लोगों ने लगाया है उनको बहुत बड़ा राश्ट्र के लिए योगदान करने वाला माना गया है उनको स समर्थन करती हैं और समर्थन ही नहीं करती हैं लाखों करोड रुपय का अनुदान उनको देती हैं अगर कोई उद्योग घटे में चलने लग जाये तो सरकार अपना पैसा दे करके उसको फिर से उबारती है और उबार करके फिर से उनको मौका देती है कि आप चलाइए हमा पर उद्योग पतियों को बहुत बड़ी बड़ी पैकेज की राहत दी है क्योंकि उनका हमारी अर्थबेवस्था को उचा उठाने में बनाए रखने में बहुत बड़ा योगदान है और उनके बिना देश चलना मुश्किल हो जाएगा तो ऐसी परिस्तिती में उनको उठाई